चलिए त्रिभुज के क्षेत्रफल से संबंधित कुछ प्रश्न करके देखते हैं। बिंदुओं A पाँच कौमा दो, B चार कौमा सात और C सात कौमा माइनस चार से बनने वाले त्रिभुज ABC का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। चलिए अब हम इसका हल देखते हैं। दिए गए शीर्षों के आधार पर हम कह सकते हैं x1 y1 बराबर पाँच कौमा दो, x2 y2 बराबर चार कौमा सात और x3 y3 बराबर सात कौमा माइनस चार हैं। अतः त्रिभुज ABC का क्षेत्रफल होगा एक बटा दो पाँच गुणा सात प्लस चार प्लस चार गुणा माइनस चार माइनस दो प्लस सात गुणा दो माइनस सात। इसे हल करने पर हम देखेंगे एक बटा दो पचपन माइनस चौबीस माइनस पैंतीस बराबर माइनस चार बटे दो, यानी कि त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर माइनस दो। चूंकि क्षेत्रफल एक माप है इसलिए यह ऋणात्मक नहीं हो सकता है, अतः हम क्षेत्रफल के रूप में माइनस दो का संख्यात्मक मान दो लेंगे, इसीलिए त्रिभुज का क्षेत्रफल दो वर्ग मात्रक होगा। इसे अपनी कॉपी में लिख लें। क्या आपको पता है तीन बिंदु संरेखी कब होते हैं? जब तीनों बिंदु एक सीधी सरल रेखा पर स्थित हो तो वे संरेखी कहलाते हैं। चूंकि दो बिंदुओं को मिलाने पर वे हमेशा ही संरेखी होते हैं, अर्थात संरेखी हमेशा तीन बिंदुओं और उससे जुड़ी समस्याओं पर लागू होती है। चलिए एक उदाहरण करके देखते हैं। बताइए कि A दो कौमा तीन, B चार कौमा शून्य और C छः कौमा माइनस तीन संरेखी है या नहीं। चलिए अब हम इसका हल देखते हैं। सर्वप्रथम यह सोचिए कि कौन सी ज्यामितीय आकृति का निर्माण तीन बिंदुओं से हो सकता है। त्रिकोण। इसलिए अगर ये तीन बिंदु एक त्रिकोण बना रहे हैं तो ये संरेखी नहीं हो सकते हैं। निम्न बिंदुओं का संरेखी होना सिर्फ एक स्थिति में संभव है, यदि इनसे बनने वाले त्रिकोण का क्षेत्रफल शून्य के बराबर हो, अर्थात त्रिकोण का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो, दो शून्य प्लस तीन प्लस चार माइनस तीन माइनस तीन प्लस छः तीन माइनस शून्य यानी कि शून्य। इसीलिए हम कह सकते हैं बिंदु ए, बी और सी संरेखी है।